ये एक natural death नहीं थी ये psychological murder था उनको अज सलाम अलेकुम दोस्तों कल से आज तक आपने social media पर एक खबर जो है वो हर slide उपर करते हुए देखी, सुनी और पड़ी होगी Dr. Amar लियाकत के बारे में उनकी जिन्दगी में ये जो last एक incident हुआ दानिया मलक के साथ मैं उस पर वीडियो बनाता बनाता रह गया कि आज बनाता हूँ, कल बनाता हूँ सोच में पढ़ता हुआ रह गया कि बनाओं या ना बनाओं और ऐसे मैं ही Dr. साथ की death हो गई उनके मरने के बाद अब उनकी क्या बुराई करनी मैं भी उनको कोई personality wise इतना अच्छा शक्स नहीं समझता था जो उनकी हरकात थी लेकिन अब जो शक्स दुनिया से चला गया उसके लिए हम उसकी मफरत की द्वाही कर सकते हैं यही कह सकते हैं कि अल्लाद अल्ला उनका अगला सफर जो है वो असान करे लेकिन उनकी मौत कैसे हुई यह एक natural death नहीं थी यह psychological murder था उनको नफसियाती तोर पर इतना torture किया गया इतना पिंच किया गया और इस सब की जिमेदार दानिया मलिक थी उनकी third wife उसने यह plan किया था कि इस अमीर शक्स को अपने प्यार के जाल में फंसाया जाए इससे शादी की जाए और इससे करोड़ रुपे हथिया लिए जाए आप इस चीज़ को सोचिए के निकाह में होते हुए उस औरत ने मेरे मुझ से तो उसके लिए अच्छे अलफाज नहीं निकल रहे यकीन मानिये लेकिन सोशल मीडिया का मैं ख्याल रखते हुए उस ओरत को मैं कुछ ऐसा वैसा नहीं बोलूँगा लेकिन उस ओरत ने सुला में निकाह में रहते हुए चोरी डॉक्टर आमर लियाकत की वीडियोस बनाई बरहना और जब लड़ाई हो गई उस बरहना वीडियोस को पब्लिश कर दिया नेट पर डाल दिया आप उस ओरत को देखें ऐसे नदरें जुका कर बिठे हुई है बंदा च्छितर पकड़ ले और ऐसी ओरत की न अच्छी तरह से दुर्गत बनाई कि निकाह में सुला में होते हुए प्लैन करके वो वीडियोस बनाती रही चोरी और बाद में नेट पर डाल दिया ये क्या उस ओरत को करना चाहिए था ये उसकी अच्छी हरकत थी छितरों वाली हरकत थी मेरी हकूमते वक्त से ये अपील है कि दानिया मलिक को फौरण से पहले रासत में लिया जाए और उसको इन्मेस्टिगेर्ट किया जाए कि इस तरह की ओरतें पहले तो अपना प्लैन करके मर्दों को अपने प्यार के चाल में फंसाती है और उनसे करोडों रुपे हथे आने के लिए इस तरह के प्रोपोगंडे बनाती है अगर दानिया मलिक को सक्से सक्स सजा ना दी गई तो आने वाले वक्त में बहुत सारी ओरतें इस तरह के काम सर अन्जाम देंगी लाख बार कहता हूँ करोड़ बार मानने के लिए ये रेडी हूँ के डॉक्टर आमर लियाकत की बहुत सारी गलतिया होंगी क्या दानिया मलिक ने वो वीडियो बना कर बहुत अच्छा गाम किया क्या सबक दिया उसने इस मुआशरे की ओरतों को कि अपने बंदों की ऐसे परहना हालत में वीडियो बनाओ और जब लड़ाई हो जब तलाग हो वो वीडियो जो हैं वो नेट पर लोगों से शेयर करतो और अपने बंदे की इससत का सत्यानास करतो ये सबक दिया हमारी मुआशरे की ओरतों को दानिया मलिक ने इसको कौन पुछेगा डॉक्टर आमिर लियाकत ने तो अपने कर्मों की सजा या जजा अल्ला से लेनी है लेकिन दुनिया में मजूद ये औरत दानिया मलिक जो इस धियानक वाक्य में मुलविस थी इसको सजा कौन देगा मुझे उमीद है कि हकूमते वक्त इस पर जरूर एक्शन लेगी और दानिया मलिक को सक्स सक्स सजा देगी अल्ला ताला डॉक्टर आमर लियाकत को जन्नत में आला मता अपना दौाओं में याद रखना और अल्ला के जिकर का वापिस वाद रखना अल्ला हाफिज